कि आज वुस्क्राइब करेंगे इस्टेंब सैल के बावी परकें में के वारेएं परस्टापोर हम यह करें कि स्टेंब सैल क्या हो थी ठीक है को यह सैल यह को हम कि स्टेंब सैल तब ढई है कि specific properties होती है stem cells की, जैसे कि first जो property है, वो है stem cells are un-differentiated cells, इन ही cells है, वो un-differentiated है, मेनिंग कि उसका अभी जद हमें एक function नहीं बना है कि वो किस टाइप की functioning के लिए responsible होगी ठीक है तो मतलब function is unknown when cell is undifferentiated and that type of cells is called stem cell clear है second पात है कि stem cell कैसी होगी known spatial liatum nature की होगी ठीक है कैसी होगी stem cell known spatial liatum cell होगी next पात है stem cell spatial liatum stem cell के जो पात है क्या होगी क्यानि है special cell type production capacity यानि कि stem cell में एक spatial cell type production करने की capacity प्रजटी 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 होगी next characteristic है stem cells are self-renewable stem cells जो है वो खुद की preparation खुद करने की लिए responsible होती है ठीक है कोई पी cell अगर self-renewable हो सकती है तब हम उसे क्या पहलेंगे stem cell बोलेगी ठीक है और next इसकी जो प्रपरटी है क्या है सेल्फ प्रजटी ठीक है यह जो stem cell है इन भी कुछ specific type की सेल्फ प्रजटी क्या होगी प्रजट होगी ठीक है तो अगर यह सबी गरेक्टर किसी भी सेल्फ प्रजटी है तब हम उस टाइप की सेल्फ प्रजटा देंगे कि वो क्या है इस टैंसल के रिस्कवरी की बात करें तो माईश में इस टैंसल इसकवर्टी नाइटी वन लें टिकेट और और हो में पें इस टैंसल के डिजा है विके नाइटी नाइटी नेटी नाइटी अटी नाइटी नाइटी नेक्सटों कहां पाढ़ करते हैं Types of stem cell. Okay? Types of stem cell. And first type जो कैसे का हो है, on the basis of cell potency. Okay? On the basis of cell potency. यह जो है, वो most of ली, three parts में डिकाइब होती हैं. First, totipotent cell. Second, pluripotent cell. And third, multipotent cell. Okay? Cell potency के basis में इसके कितने time होगा है? Three, totipotent, pluripotent और mighty potent. And essentially, on the basis of location. Location के बिस्स में इस पर डिकाइब हैं इसके कि? Embryonic, germ cell, fetal stem cell, and additive stem cell. Clear है? यह हैं इसके types. सबसे आले हम बाख करते हैं रचों. All the basis of cell potency. Cell potency के basis पे stem cells three types में divide होगी. Totipotent, pluripotent, multipotent. Totipotent cell वो होगी, जो special cell type का, specific old cell type का generation करती हैं. इसके responsible होगी. ठीक है? जैसे कि मायदों जाइबोर्ट है, इसका example आजाता है. Example क्या है? जाइबोर्ट से हम फर्टिलाइज जाइब भी कहते हैं. ठीक है? तो जाइबोर्ट क्या करेगा? एक फ्यूचर, एक पर्टिकुलर जो है, infant के preparation करेगा, एक पर्टिकुलर चाहिए के preparation करेगा, या हम बोले कि, जाइबोर्ट से एक पर्टिकुलर पर्टिकुलर पार्टिकुलर क्या होगा development होता है. ठीक है? यानि कि, टोटी-कुटेंट सेल, वो सेल टाइब है, जो specific old सेल टाइब का generation करनी में लिए, क्या है capable है? एक्जाम्बल होजाएगा, जाइबोर्ट या फिल-fertilized and, ठीक है? ठीक है? नेक्स्ट, जो टोटी-कुटेंट सेल में, उन्हें हम, pre-amunic stage से क्या करते हैं? निकाल द आपको, टोटी-कुटेंट सेल में, जाइबोर्ट की, तो जाइबोर्ट से क्या करेंगे, अन्हेलों से क्या करेंगे, स्टैम्जल को रिमुट करते हैं, ठीक है? बटोटी-कुटेंट से निकालेंगे, उप्यूस के एक्जाम्बल इसका चाइबोर्ट है, तो हम क्लाइब जो नगा पॉरिक लेकिन टोटी को ऋटेट सेल्स से क्या जाएकोर से जब हम चैल को दिमूँ कर खेंग करवाते हैं तो अंप्रियों की क्या हो जाती है? डेज्ट हो जाती इस कंदिशन में और embryonic dash का मतलग है किसी particular human being है उसकी dash करवा है तो टोटी को है कि stem cell को हम करचे नहीं करवा सकते हैं टोटी इंकी उपर क्या है? बैंड लगा हुआ है, clear? Pluripotent stem cell की बात करते है, Pluripotent stem cell क्या है? और cell type का generation करने की capacity तो नहीं है इंवे, बट कुछ specific cell type का generation की capacity में easily कर सकते हैं Pluripotent stem cell को post-amity only stem cell से remove करते हैं और इंका example हो जाएगा Amplical cord, ठीक है? Amplical cord, Pluripotent stem cell या Amplical cord को हम लेजिनी लग्नेक्टिस में बल्चर करवा करके डख सकते हैं, ठीक है? Next है, Multipotent stem cell, हाँ एक और बात भात भात रखेंगे, कि जो Pluripotent stem cell है, इनको ICM जो सेल में वहां से remove करते हैं, ICM क्या होती है, यहां देखें जब बाते कुना जाएगोट के preparation हो जाती है, तो जाएगोट के बाद डिवीजर के जाएगोट में और ब्लास्टोला के preparation होती है ठीक है? जिते रब ब्लास्टोल से सभी होते हैं, ब्लास्टोला से को प्रोफोग्लास्टोला सेल और इनल सेल मास, ICM सेल, ठीक है? तो क्लूरी पॉर्टेंट सेल को बच्चों हम अगर प्रोफोग्लास्ट सेल को remove कर दिया जाए तो हमारी पास ICM बच्चेगा obviously प्रोफोगी पॉर्टेंट की स्टेंट सेल को ICM जो पोर्शन हैं सेल हैं वहां से क्या क्या करती हैacağ छ प्रोफोग्लास्टोलास्टो ऑच़एं यह होगया लोने फोटेल इत्तां सेल रान बखिर जह मतने हैं सब्भग का जन्रेशन करने की कैपसिती नहीं होती हैं कुछ भी स्पेशल ताइप जन्रेशन इन पर गट सकती हैं यह ऴार्ट है नेक्ट्स आफ कुछ अप गते हैं मल्लिपोर्टैंट की कैसी कि जेने सरफ है कि यह करती है कुछ लिमिटेड़ ऐसलाइप के जंड़ेशन दुटुटी गुस्पामल होती है कुछ लिमिटेड सेट टाइप ऐसलाहे जाइशन यहला दpark और हमें पता लें कि ब्लरृट्ष हो यह तो आलिस की वह दान का मैं तो ब्लड के चो कंटोनेंट है वो आपी सी है ड़ी बीजी है यानिकि एक स्पासिफिक सेंट ताइब का चैनल की कर सकते हैं अधर के कंदू कि ब्लड सेंट जातके नर्वस अच्छों की प्रप्रेशन करवा दें या नर्व सेंट बना दें तो यह पूसिबल नखीन है अगी विख्वर गया तो मल्डी पोटैंट स्थैंट स्थम्स प्रपशिक क्या है कुछ लिवेडेट सैल टाइप का फ्बरेशन कर ली है तक हम झाना काहीं कि ब्ल्डी पोटैंट स्थम्स अ यह तो बारोटेंगे बज्ょऑश्वर लापकित सस अम्यवल की शाफुक्त आनक प्रश्वल में, अंडियोनिक स्टेम सेल और अंडियोनिक स्टेम सेल तो पर जो प्रचों अंडियोनिक स्टेम सेल जो हैं, वो अंडियोनिक जो पंडियोनिक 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 पंडि हो यह वहां से हैं करने का का करने कि यह वार आप तो बता चाहिए है कि एक पर्यकूलर एंप्रिक फिर्ट यह पर नहीं दे लगववग तैस्टिस आवरी निटांस निट हैं आक्थ दर्फिक लिए उसमें जो इसमिन देब्यों करते हैं वहा से हुं क्या करें, सेल को रिमूव करवारे, तो हम देंगे एंब्योरी की चल्ट सेल, फीलल सेंट सेल, देखिए, प्रेगिंसी जो पेडियड होता है, वो उप्तारी तो कपेड नाइन मन्थ का होदा है, तो fetus जो state है fetus से हम stem cell निकाल रहे हैं तीर महिटे के अगर अरुडियों है उससे हम क्या कर रहे हैं cells को remove कर रहे है then हम क्या कर रहे हैं कि वो कॉम से cells है fetal stem cells का example last रहता है adult stem cells adult stem cells को हम adult state है वैस उच औसता है वहां से क्या करते है रिपो करते हैं तो यह बात होगे बच्चों stem cells के बारे में ठीक है जिसमें आपने देखा कि discovery का कोई थी किस type के बत्रिस्टिद है और क्या-क्या type उसती है stem cell के ठीक है ठीक है